Hello friends, welcome to my channel Madhulika Ruhela, जहां मैं लेके आती हूं आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियोस। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूं ब्लॉक पैलेट के दो इम्पॉर्टेंट ब्लॉक्स के बारे में, जो है operators And variables. किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में variables का बहुत इम्पॉर्टेंट रोल होता है। With the help of variables, we can do many calculations in our program. And with the help of operators, we do operations like plus, minus, etc. on our variables. तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले हम समझेंगे what is a variable. In programming language, variable is just like a container which can hold values in it. जैसे कंटेनर को आप लेबल करते हैं, बिल्कुल ऐसे ही प्रोग्रामिंग में variables को भी हमें लेबल करना होता है। बट यहाँ Scratch बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल है। यहाँ रूल्स इतने टफ नहीं हैं जैसे अदर लैंग्वेजेस में है। यहाँ variable के नेम में स्पेशल कैरेक्टर्स भी हो सकते हैं, ब्लैंक स्पेसेस भी हो सकते हैं, variable का नेम बहुत लंबा भी हो सकता है, शॉर्ट भी हो सकता है, नंबर भी स्टोर किए जा सकते हैं उसमें, और यहाँ डेटा टाइप मेंशन करने की भी ज़रूरत नहीं है। जिस भी तरीके की वैल्यू को एक variable होल्ड करता है वो variable उसी टाइप का बन जाता है। सपोज मैंने एक variable बनाया ए नाम से, तो मैंने उसे लेबल कर दिया ए। अब मेरा एक कंटेनर बन चुका है ए नाम का। अगर मैं उसमें कर रही हूँ वैल्यू इंटीजर की स्टोर, सपोज मैंने करा ए इक्वल्स टू फाइव, तो वो मेरा इंटीजर टाइप का variable बन गया। सपोज मैंने उसमें स्टोर किया मेरा name a equals to Madhulika, तो वो बन गया स्ट्रिंग टाइप का variable. तो यहाँ Scratch हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल हो जाती है। ठीक है, तो हम कैसे variable बनाएंगे समझते हैं। यहाँ आप देखिए ब्लॉक पैलेट में ऑरेंज कलर का ये ब्लॉक है variables. इस पर एक बार क्लिक करेंगे तो ये हमें सारे इंस्ट्रक्शंस ब्लॉक मिल जाते हैं। यहाँ सबसे ऊपर आपको मिल रहा है एक बटन मेक अ variable. मैं इस पर एक बार क्लिक करूँगी तो यहाँ मुझे इनपुट बॉक्स मिल जाएगा जहाँ कर्सर ब्लिंक कर रहा है। यहाँ मैं लिखूंगी, सपोज मुझे ए नेम से बनाना है variable, तो मैंने स्टोर कर दिया ए। फॉर ऑल स्क्रिप्ट, सब पूरी स्क्रिप्ट्स के लिए आपको चाहिए या फॉर this script only, तो फॉर ऑल स्क्रिप्ट रहने देते हैं, ओके पे क्लिक कर देते हैं। अब आप यहाँ देखोगे एक चेक बॉक्स लगा हुआ है, इस चेक बॉक्स में टिक है और ए variable यहाँ पर बन गया है। और यहाँ स्टेज पर आपको एक बटन शो हो रहा है जिसमें पहले से ही बाय डिफॉल्ट जीरो असाइंड है। This is a variable and it's holding zero in it.
अगर आप चाहते हो कि स्टेज पर ये वेरिएबल शो ना हो तो आप यहाँ से इस चेक को हटा सकते हो, तो वो स्टेज पर शो नहीं होगा। अगर आप चाहते हो शो करना तो आप इस पे एक बार क्लिक कर दीजिए, चेक कर दीजिए, ये वेरिएबल शो होने लगेगा। ये ए वेरिएबल आपको सर्किल में दिखाई देगा। यहाँ जितने भी वेरिएबल बनेंगे इसी तरीके के सर्किल में बनेंगे। या मैं क्या करने वाली हूँ, मैं एक प्रोग्राम बनाऊंगी जिसके अंदर मैं एक सिंपल मैथमेटिकल ऑपरेशन करने वाली हूँ। दो वैल्यूज़ को मैं सम करूँगी, एक ए वेरिएबल बनाऊंगी जिसमें फाइव स्टोर करूंगी, बी वेरिएबल बनाऊंगी जिसमें फाइव स्टोर करूंगी, सी वेरिएबल बना के ए और बी का सम उसमें स्टोर करवाऊंगी। तो ये मुझे एक सिंपल सा स्क्रिप्ट लिखना है। मैंने ए वेरिएबल बना लिया है उसके लिए, अब मैं दूसरा वेरिएबल बना रही हूँ बी। ओके करूँगी। ये देखिए सेकंड वेरिएबल मेरा क्रिएट हो चुका है जिसकी वैल्यू ज़ीरो है। थर्ड वेरिएबल बनाना है अब मुझे सी वेरिएबल। तीनों वेरिएबल बन गए। अब मुझे वैल्यू असाइन करनी है तो मैं यहाँ से चेंज भी कर सकती हूँ और सेट भी कर सकती हूँ। तो मैं सेट कर लेती हूँ, ड्रैग करा मैंने, ये ए रहने दिया, यहाँ पे मैंने वैल्यू पुट कर दिया फाइव। अब मैंने बी के लिए ड्रैग करा, यहाँ से सेलेक्ट करा बी और यहाँ पर मैंने पुट कर दिया फाइव। ये मैंने दो वेरिएबल्स की वैल्यूज को पुट कर दिया है ए एंड बी। अब मुझे क्या करना है, मुझे करना है सम। सम के लिए मुझे ऑपरेटर की ज़रूरत पड़ेगी, तो मैं जाऊंगी यहाँ पर ब्लॉक पैलेट में से ऑपरेटर्स वाले ऑप्शन पर और मुझे ये वाला ऑपरेटर चाहिए। ये देखिए, तो मुझे करना है सम। किसे करना है, ए एंड बी को। मैं वेरिएबल पर जाऊंगी, यहाँ पर मैं लिखूंगी ए और यहाँ पर रखूंगी बी। अब मैं रखूंगी, यहाँ से मुझे लेना है सेट ए और बी को, देख लीजिए दोबारा से दिखा रही हूँ, ए और बी को यहाँ पर ज़ीरो वाली जगह पर मुझे ड्रैग करके लेके जाना है। ये जो आप सब राउंड देख रहे हैं ये हमारे ब्रैकेट्स के लिए है। ओके, अगर हमें कोई इक्वेशन बनाना है तो हम इजीली इस तरीके से इक्वेशन बना पाए ब्रैकेट्स की, तो इसीलिए यहाँ पर ये सब राउंड ब्रैकेट्स में होंगे ऑपरेटर्स। यहाँ से मैं ले लूँगी सी, तो मैंने कहा set C equals to A plus B. पहले ए वेरिएबल में फाइव डालो, बी वेरिएबल में फाइव डालो, फिर सी वेरिएबल को असाइन कर दो ए प्लस बी की वैल्यू। बट ये काम कब हो, किस इवेंट पर हो, तो हम जाएंगे इवेंट पर, when flag clicked. ये हमारा हैट ब्लॉक है जिस पे हैट लगा होता है, ये हमारा हेडर ब्लॉक होता है जिसे सबसे ऊपर हम लगाते हैं। अब मेरा स्क्रिप्ट सिंपल जो था वो क्रिएट हो चुका है। यहाँ पर मेरे स्टेज पर ए बी सी वेरिएबल्स है जिसके अंदर मैंने वैल्यू असाइन कर दी है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगी वैसे ही मुझे यहाँ पर सम मिल जाएगा। मैं क्लिक करती हूँ एक बार, ये देखिए ए की वैल्यू असाइन हो गई फाइव, बी की असाइन हो गई वैल्यू फाइव और सी में दोनों का सम आ गया। जैसे ही मैं यहाँ कुछ भी वैल्यूज़ चेंज करती हूँ, वैल्यूज़ चेंज हो जाएंगी जैसे ही मैं उसे क्लिक करूँगी। फ्लैग को क्लिक करते ही वैल्यूज़ वेरिएबल की चेंज हो चुकी है और मेरा जो सम है वो भी चेंज हो चुका है। इस तरीके से आप अपने मैथमेटिकल ऑपरेशंस करके प्रोग्राम बना सकते हैं। मैं चाहूँगी कि आप मेरे को कमेंट्स में लिखें कि किस तरीके से आपने क्रिएट करा अपना स्क्रिप्ट और किस तरीके से आपने मैथमेटिकल ऑपरेशन सीखे। तो आज हमने सीखा है प्लस का स्क्रिप्ट लिखना, हमने सीखा operators कैसे यूज़ करते हैं, variables कैसे क्रिएट कर सकते हैं। अब आप अपना स्क्रिप्ट लिखिए जिसमें आप इन बचे हुए तीनों operators का यूज़ करिए। मुझे कमेंट करके बताइए कि आपने किस तरह अपना स्क्रिप्ट लिखा। आप चाहें तो यहाँ से बैकड्रॉप चेंज करवा सकते हैं और उसके बाद एक सुंदर सा स्क्रिप्ट लिखकर मुझे बता सकते हैं। सेव करना मैं आपको बता चुकी हूँ। सम लिख देती हूँ मैं इस प्रोजेक्ट का नाम। सेव टू योर कंप्यूटर पे क्लिक करेंगे। ये मैंने पहले ही एक फोल्डर बना रखा है scratch प्रोग्राम्स का, उसमें मैं सम अपने प्रोजेक्ट को सेव करूँगी जो डॉट एस बी थ्री एक्सटेंशन के साथ सेव हो जाएगा। सेव कर दूंगी और ये मेरा प्रोजेक्ट सेव हो गया है। तो आज के लिए बस इतना ही। Please subscribe my channel and like my video. Thank you. We will meet in next video. Take care.